मैं एक हाइपोथेटिकल सिचुएशन एज्यूम करता हूँ। मान लो मैं एक Web डेवलपर बनना चाहता हूँ, मुझे पैसों की भी ज़रूरत है, ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ मस्ती मस्ती में Web Development सीखना चाहता हूँ, मैं उससे पैसे भी कमाना एक्सपेक्ट कर रहा हूँ और मेरे पास टाइम भी बहुत लिमिटेड है। मान लो मैं किसी दूसरे फुल टाइम प्रोफेशन में हूँ, अब मैं किस तरह से Web Development सीखूंगा, आप लोगों को स्ट्रैटेजी बताता हूँ। As part of the first step मैं बहुत सिंपल स्टार्ट करूंगा, एकदम ईजी स्टार्ट करूंगा और ऐसी चीज़ें बिल्ड करना स्टार्ट कर दूंगा जिससे कि मेरा इंटरेस्ट बढ़े। जैसे कि मान लो मैं फेसबुक का क्लोन बनाता हूँ, माइक्रोसॉफ्ट का क्लोन बनाता हूँ, या फिर मान लो किसी भी कोई ऐसी website का क्लोन बनाता हूँ जिसको मैं डे टू डे लाइफ में यूज़ कर रहा हूँ। ऐसा करने से मेरा जो इंटरेस्ट है वो जागेगा। अब इन वेबसाइट्स को चाहे मैं pure H T M L C S S use करके बनाऊँ या फिर किन ही H T M L C S S frameworks का इस्तेमाल करके बनाऊँ, ये मैटर नहीं करेगा क्योंकि टाइम के साथ साथ मेरा इंटरेस्ट बढ़ने वाला है अगर मैं इस तरह के क्लोन्स को बनाऊंगा तो। तो सबसे पहला स्टेप मेरा ये रहेगा कि मैं अपनी हॉबी प्रोजेक्ट्स को बनाऊंगा सबसे आसान तरीके से। मैं उसमें टेलविंड सी एस एस का इस्तेमाल करूंगा, बूटस्ट्रैप का करूंगा, टेल ब्लॉक्स का करूंगा, जिसके बारे में मैंने आप लोगों को बताया था how to make a website in five minutes वाले वीडियो में। तो वो मैं इस्तेमाल इसलिए करूंगा क्योंकि मेरा जो स्टेप वन है वो Web Development को जड़ तक सीखना नहीं है। मेरा जो पहला मकसद है वो है इंटरेस्ट को बढ़ाना। तो ऐसे आप लोगों का इंटरेस्ट काफ़ी बढ़ेगा। दिस इज़ वाई मैंने H T M L in X, C S S in X minutes इस तरह के वीडियोस बना रखे हैं जो कि आप लोग जाकर देख सकते हो learn X in Y minutes वाली Playlist में। एच टी एम एल तो मैं कहूँगा आप लोग को एकदम, आ, मैंने शायद उसमें नौ मिनट में या दस मिनट में, आई डोंट रिमेंबर, मैंने बताया हुआ है, एकदम आपको अच्छी तरह से समझ में आ जाएगा। H T M L is all about syntax और ज़्यादा बड़ी रॉकेट साइंस है ही नहीं। सी एस एस की जहाँ तक मैं बात करूँ, उसको आप लोग master beginner as a beginner ना ही करें तो मैं आप लोगों को यहाँ पर सजेस्ट करूंगा अच्छा है। अब आप लोग कहोगे यार ऐसा क्यों कर रहे हो, सी एस एस मास्टर क्यों ना करें। आप लोग एच टी एम एल सीखो और कुछ सी एस एस फ्रेमवर्क्स का इस्तेमाल करके पहले अपने इंटरेस्ट को वहां तक ले आओ और उसके बाद आप सी एस एस को मास्टर करना। तो स्टेप वन में हम लोग सी एस एस को मास्टर नहीं करेंगे, हम लोग सिर्फ एच टी एम एल के टैग्स के बारे में जानेंगे, एच टी एम एल हमें आ जाएगी और उसके बाद हम लोग क्लोन्स को बनाना शुरू कर देंगे। अब यहाँ पर क्लोन्स का मतलब ये नहीं है कि आपको एग्जैक्ट रेप्लिका बनाना है, कहीं ना कहीं आपने सिमिलर भी बना दिया तब भी काम हो जाएगा। अब स्टेप टू, आप लोग शायद पैसे कमाने की तरफ दौड़ो। आप लोग कहोगे यार अब हमें पैसे कौन देगा। अगर मैं एक beginner हूं तो मैं इस बात की समझ रखूंगा कि मुझे अभी पैसे कोई नहीं देगा। इस सवाल का जवाब बहुत कड़वा है कि मुझे पैसे कोई नहीं देगा, लेकिन अभी मुझे कॉन्फिडेंस को बिल्डअप करना है, मुझे रेपिटेशन करना है। Repetition is the mother of learning. मैं जितने क्लोन्स बनाऊंगा, जितना ज़्यादा Reiterate करता जाऊंगा, जितना ज़्यादा सी एस एस को मास्टर करूंगा, उतने अच्छे डिज़ाइंस मैं बना पाऊंगा। गिटहब पे कम से कम दस से पंद्रह प्रोजेक्ट्स बनाकर मैं डाल दूंगा ताकि किसी भी इंसान को मैं दिखा सकूं कि मैं किस चीज़ के कैपेबल हूं। अगर मैंने फेसबुक का क्लोन बनाया, माइक्रोसॉफ्ट का क्लोन बनाया है, मैंने हर उस बड़ी website का क्लोन बनाया है जो कि आज की तारीख में मार्केट में एग्जिस्ट करती है, तो मेरी as a web developer value बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। यहीं से मैं आता हूँ अपनी तीसरी स्टेप पर जो कि है कल्टीवेट अ स्किल। अब Web Development अपने आप में एक बहुत बड़ी स्किल है, लेकिन इसको अगर आप लोग मैच करते हो एक और स्किल से। जैसे मान लो आप एक वेब डेवलपर हो, साथ ही साथ आप लोग वीडियो एडिटिंग भी जानते हो, या फिर साथ ही साथ आप लोग डिजिटल मार्केटिंग भी जानते हो, ग्राफिक डिजाइनिंग भी जानते हो। जब दो स्किल्स मिल जाती हैं तो एक बहुत ही यूनिक कॉम्बिनेशन प्रोड्यूस होता है और उस यूनिक कॉम्बिनेशन का मिलना बहुत मुश्किल होता है, यानी कि उसकी सप्लाई मार्केट में कम होती है, डिमांड ज़्यादा होती है और आप लोगों के पैसे कमाने के चांसेस बढ़ जाते हैं। अब ये स्किल राइटिंग हो सकती है, आप लोग एक ब्लॉग बना सकते हो, ये एक ग्राफिक डिजाइनिंग की स्किल हो सकती है, वीडियो एडिटिंग हो सकती है, आप लोग एक ऐसी website बना सकते हो जो कि शायद डिज़ाइंस प्रोवाइड करे, अगर आप लोग की ग्राफिक डिज़ाइनिंग स्किल्स बहुत अच्छी हैं तो किसी भी तरह की स्किल हो सकती है। आप लोग एसईओ सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हो अपनी website पे, इस तरह की website बना सकते हो एज अ प्रोडक्ट। तो आइडिया आपका जो भी हो, जब दो स्किल्स को आप लोग मिलाते हो तो unique combination always works the best. अब इसके बाद एक सबसे बड़ी टिप आप लोगों को देना चाहूँगा, सीखो सब कुछ, लेकिन in the long run problem solving पर आप सबसे ज़्यादा ध्यान दो। देखो यार, अगर आप लोग अपने लिमिटेड टाइम को बार बार एक ही चीज़ को करने में वेस्ट करोगे, आप लोग देखो लर्निंग के लिए अगर एक चीज़ कर रहे हो तो आपने एक बार सीख ली कोई चीज़ तो वो आपके पास आ जाती है as a skill. For example, अब मुझे ऑथेंटिकेशन सिस्टम बनाना आता है, अब मैं अगर ऑथेंटिकेशन सिस्टम एक बार बना चुका हूँ, दोबारा स्क्रैच से लिखने बैठ जाऊँ, उसके बाद तीसरी बार भी स्क्रैच से लिखने बैठ जाऊँ, तो शायद इसमें समझदारी नहीं है। मुझे प्रॉब्लम सॉल्विंग पर ज़्यादा फोकस करना चाहिए। अपना जो ऑथेंटिकेशन सिस्टम मैंने बनाया हुआ था सबसे पहले उसको इस्तेमाल कर लेना चाहिए, और ऐसा करने से अपने टाइम को मैं बचा पाऊंगा, जिससे कि होगा क्या कि मैं प्रॉब्लम सॉल्विंग पर ध्यान दूंगा और वो चीज़ें जो कि मुझे आती हैं और मैंने पहले बहुत बार बना चुकी हैं उन पर मैं बार बार फोकस नहीं करूंगा। मैंने मोंगोडीबी के साथ जब काम किया था तब मुझे याद है कि उनका जो सिस्टम है पूरा, मोंगोडीबी द कंपनी का जो सिस्टम है, उनमें सारी चीज़ें उन्होंने आउटसोर्स कर रखी हैं, चाहे वो बिलिंग हो या फिर किसी भी तरह का अगर आप लोग अपलोड करना चाहते हैं कोई भी इनवॉइस और भी तरह तरह की चीज़ें उन्होंने अलग अलग वेंडर्स को आउटसोर्स कर रखी हैं। क्या वो खुद से उसका कोड नहीं लिख सकते? क्या वो खुद से वो साइट नहीं बना सकते? बना सकते हैं, but they prefer not to. वो अपने काम पर फोकस करना चाहते हैं, वो प्रॉब्लम सॉल्विंग पर फोकस करना चाहते हैं और वो चीज़ें जो कि उनको वेंडर्स करके दे सकते हैं एक बहुत ही रीजनेबल कॉस्ट में, वो उसमें इन्वेस्ट करते हैं, क्योंकि वो एक बहुत बड़ी कंपनी है। तो इसी तरह की सोच कहीं ना कहीं मैं चाहता हूँ आप लोग लेकर चलें। एक होता है एकदम स्क्रैच से चीज़ों को इंप्लीमेंट करना, एक होता है सारी चीज़ें आउटसोर्स कर देना। इन दोनों के बीच में आपको एक स्वीट स्पॉट ढूंढना है और वहां पर आके आप लोगों को रुक जाना ताकि आप लोग प्रॉब्लम सॉल्विंग पे ज़्यादा से ज़्यादा फोकस कर सकें। इसके बाद आपको JavaScript पर जल्दी से जल्दी मूव करना है। एज अ beginner मैं JavaScript पे जल्दी से जल्दी मूव करता अगर मुझे कुछ भी नहीं आता होता, क्योंकि JavaScript is evolving like anything. आज की तारीख में रिएक्ट, नेक्स्ट जेएस और भी अच्छी अच्छी टेक्नोलॉजीज मार्केट में आती जा रही हैं और ये सारी टेक्नोलॉजीज रिवॉल्यूशनरी है, ये सब JavaScript पर आधारित है। तो JavaScript के बेसिक्स आप लोगों को मास्टर कर लेने चाहिए। स्ट्रैपी जैसे हेडलेस सीएमएस को भी अगर आप लोग इस्तेमाल करते हो तो आप लोग को JavaScript का आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
इसके बाद आप लोग को एक बहुत ही सिंपल सा काम करना है, रीआइटरेट करना है। फ्रंट एंड बनाओ, JavaScript पर फोकस करो and in the process CSS को भी सीखो, डिजाइनिंग को भी सीखो। याद रखो कि डिजाइनिंग एक अलग स्किल होती है, डेवलपमेंट और कोडिंग एक अलग स्किल होती है, इन दोनों को मिक्स मत करना। एक डिजाइन आप लोग उठा सकते हो, एक रेफरेंस ले सकते हो किसी डिजाइन का और उसको बिल्ड करना स्टार्ट कर सकते हो। आप लोगों की स्किल डेफिनेटली बढ़ेगी। और याद रखना, repetition is the mother of learning. इन्हीं चीज़ों को आपको रीआइटरेट करते जाना है, करते जाना है, करते जाना है एंड इवेंचुअली आप लोग बहुत अच्छे अच्छे प्रोडक्ट्स को बना चुके होंगे। जिन प्रोडक्ट्स के आपने फ्रंट एंड बनाए थे उनके आप बैक एंड भी बनाओ, क्योंकि आपको JavaScript अब आती है। और रिपीटेशन करते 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 डेफिनेटली आप लोग एक दिन एक ऐसे डेवलपर बन जाएंगे जिसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा होगी और मार्केट में आप लोग बहुत अच्छी तरह से पैसे कमा पाएंगे। याद रखना, कुछ चीज़ों में टाइम लगता है। अगर आप लोग ये सोचोगे कि यार एक ही दिन में मैं ग्यारह ग्यारह बारह बारह पंद्रह पंद्रह घंटे बैठ के काम कर लूँ तो वो नहीं हो पाएगा। लॉन्ग टर्म में उस चीज़ को आप सस्टेन नहीं कर पाओगे। इसलिए टाइम दो अपने आप को, कंसिस्टेंसी दिखाओ एंड डेफिनेटली आप लोग को सक्सेस मिलेगी। अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही guys. Thank you so much guys for watching this video and I will see you next time.